जय माता दी दोस्तों, आज मैं साउथ इंडियन इडली और डोसे के साथ खाए जाने वाली नारियल की परफेक्ट चटनी की रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये मैंने चने के दाल को लिया है आधी कटोरी, जिसे मैंने रोस्ट कर लिया था हल्का सा और उसे पानी में आधे घंटे के लिए फुला दिया था। ये मैंने नारियल आधी कटोरी ली है और इसमें मैंने तीन चार हरी मिर्च ली है, एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है और इसके तड़के के लिए मैंने करी पत्ता, लाल मिर्च और सरसों लिया है, जिससे मैं बहुत ही अच्छी तरीके से इसमें तड़का दूँगी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। एक मिक्सी का जार लेना है और ये जो हमने आधे घंटे, एक घंटे के लिए चने की दाल को फुलाया था, इसमें कुछ भी नहीं डालना है दोस्तों, बस आपको कढ़ाई में ऐसे हल्का सा इसे भूनना है और उसके बाद पानी में फुला देना है। जब ये अच्छी तरीके से फूल जाए तो इसमें नारियल, मिर्च और अदरक डाल के इसका एक बढ़िया सा पेस्ट बनाना और मैं इसमें खूब सारा करिया पत्ता, करी पत्ता डालूँगी। इससे इसका टेस्ट कलर बहुत ही अच्छा हो जाता है। तो देखिए इस तरीके का हमें दरदरा सा पेस्ट बनाना, बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बनाना है क्योंकि नारियल की चटनी इसी तरीके की बनती है। तो इस तरीके से हम इसे अच्छी तरीके से पीस चुके हैं। तो आइए एक कटोरे में इसे निकाल देते हैं। एक कटोरे में हम इसे ट्रांसफ़र कर देंगे। देखिए किस तरीके का पेस्ट हमने बना के तैयार किया है। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। नमक आप पीसने के समय भी डाल सकते थे, पर बाद में मैंने डाला है। तो जैसे आपको अच्छा लगे वैसे रखिएगा। तो इस तरीके से हम मिला देंगे। नमक पहले डाल देने से दोस्तों इस तरीके से मिलाना नहीं पड़ता है। अब हम इसमें अपने हिसाब से पानी डाल देंगे थोड़ा सा। आपको जितना रखना होगा, गाढ़ा या पतला, आप उस हिसाब से पानी डाल लीजिएगा। अब हम इसके तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो ये करी पत्ता, सरसों और लाल मिर्च से हम तड़का देंगे। तो हमने तड़के को गर्म कर लिया है। ये मैंने सरसों तेल में बघारा था इसे। तो इस तरीके से हम नारियल की चटनी के ऊपर इसे डाल देंगे। दोस्तों ये एकदम परफेक्ट चटनी बनकर तैयार हुई थी और बिना किसी झंझट के बस दो मिनट में बन जाती है। तो एक बार इस तरीके से चटनी बनाकर ज़रूर खाइएगा, आपकी इडली और डोसे के स्वाद को दुगना कर देगी। तो दोस्तों हमारे चैनल पे बहुत सारे वीडियो, प्लीज़ जाकर देखिएगा। अगर कोई वीडियो पसंद आता है तो हमें कमेंट करके बताइएगा। स्वस्थ रहे, मस्त रहे। आगे किसी अच्छी सी वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए जय माता।